दोस्तों, एजुकेशन और टेक्नोलॉजी से रिलेटेड वीडियोस देखने के लिए दिए गए सब्सक्राइब बटन को दबाएं और लेटेस्ट वीडियोस नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन बटन को दबाना ना भूलें।
जी दोस्तों नमस्कार, कैसे हैं आप सब लोग। आज की हमारी C Programming Language की इस क्लास में आप सभी का स्वागत है। जी हाँ, स्वागत के साथ साथ मैं आपको ये भी याद दिलाता हूँ कि हमारे स्ट्रिंग फंक्शन चल रहे हैं। हमारा जो चैप्टर है C Programming Language का स्ट्रिंग फंक्शंस का, वो आप स्टडी कर रहे हैं। स्ट्रिंग फंक्शंस की लिस्ट काफ़ी लेंथी है, बहुत सारे फंक्शंस हैं जो हमारे C Programming Language ने हमें स्ट्रिंग से रिलेटेड प्रोवाइड कराए हैं, लेकिन मैं सिर्फ कुछ फंक्शन से आपको इंट्रोड्यूस करा रहा हूँ। लेकिन आपकी अगर कोई भी प्रॉब्लम रहेगी स्ट्रिंग फंक्शन से रिलेटेड, वो आप लोग ज़रूर हमारे शेयर करेंगे ताकि आपको उसका समाधान मिल सके। तो आइए, जो फंक्शंस आज हम लोगों ने आपके लिए तैयार किए हैं वो फंक्शन को हम लोग थ्योरेटिकल और प्रैक्टिकल देखते हैं। थ्योरेटिकल काफ़ी आसान वे पे हम लोग लेके चल रहे हैं, प्रैक्टिकल भी बहुत चुनिंदा सिंपल सिंपल आपके एग्जाम्पल लेके आ रहे हैं। लेकिन फिर भी आपकी जो भी कुछ प्रॉब्लम्स हो, कोई स्पेशल टास्क हो, आप लोग जरूर शेयर करिएगा। और हमारी हौसला बढ़ाने के लिए आप रेगुलरली हमारे जो कमेंट सेक्शन से आप जुड़े रहिएगा। जो भी आपके निगेटिव पॉजिटिव रेस्पॉन्स है वो आप जरूर दीजिएगा। आइए आज की क्लास का आनंद भी लेते हैं और अपनी नॉलेज भी इम्प्रूव करते हैं। जी आइए, चलिए शुरू करते हैं आज के स्ट्रिंग फंक्शंस। सबसे पहला जो फंक्शन है वो है strcpy। जी हाँ, नाम से ही समझ में आ रहा है, ये फंक्शन हमारे स्ट्रिंग्स को कॉपी करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। अगर एक स्ट्रिंग का डेटा किसी अनदर स्ट्रिंग के अंदर आपको कॉपी करना है तो then we can use strcpy function. जी हाँ, आप जरा देखिएगा सिंटैक्स में हमने किस तरह से आपको एक्सप्लेनेशन दी है। आपको strcpy function लिखना है और ये है वो फर्स्ट स्ट्रिंग और ये है कॉमा लगा के सेकंड स्ट्रिंग। जी हाँ, first string is a blank string. ये आपको फर्स्ट स्ट्रिंग ब्लैंक रखनी होती है, यानी कि एक ऐसी एरिया है जो ब्लैंक एरिया रखेगी, और ये सेकंड स्ट्रिंग का जो भी डेटा होगा वो कॉपी हो जाएगा हमारी फर्स्ट स्ट्रिंग के एरिया के ऊपर। जी हाँ, ये strcpy function का इस्तेमाल है जो आप लोग प्रैक्टिकली देखेंगे। दूसरा फंक्शन भी मैं आपको जल्दी से क्लियर कर देता हूँ। आज का हमारा जो सेकंड फंक्शन है ये है strrev। काफ़ी इंपॉर्टेंट फंक्शन माना जाता है। REV means reverse. अगर आपको किसी भी स्ट्रिंग को रिवर्स ऑर्डर में सेट करना है, रिवर्स ऑर्डर में उसको तैयार करना है, तो आप strrev function लिखेंगे और उस स्ट्रिंग को सप्लाई करेंगे जिसको आप रिवर्स ऑर्डर में करना चाहते हैं। जी हाँ, ये दोनों के दोनों जो फंक्शन है वो आप लोग प्रैक्टिकली देखेंगे और जरा आप जो भी इसका यूटिलाइजेशन है वो उसको आप लोग यूज़ भी करके देखेंगे। अगर आपकी कोई प्रॉब्लम रहेगी वो आप लोग ज़रूर शेयर करेंगे, सेंड करेंगे ताकि आपको उसका समाधान मिल सके। तो हम लोग प्रैक्टिकली भी देखते हैं। आइए फटाफट चलते हैं प्रैक्टिकल विंडो के ऊपर, यानी कि C की विंडो के ऊपर। चलिएगा, फर्स्ट फंक्शन आप लोग जरा वॉच करिए। पहला एग्जाम्पल हमारे लिए, और फंक्शन जो है हमारा strcmp। जी हाँ, स्ट्रिंग्स को कॉपी करने के लिए यूज करना है हमें इस फंक्शन को। प्रोग्राम बनाते हैं आपके लिए। हेडर फाइल तो आपको सब याद हो गई होंगी। हेडर फाइल आपको तीनों हेडर फाइल लगानी है। Void main, ये हमने एक str1 array बनाई, साइज हमने 10 दे दिया, वो तो आपकी रिक्वायरमेंट पर डिपेंड करता है आपने साइज क्या रखना है। स्क्रीन क्लियर, एक मैसेज डाल लेते हैं कि एंटर वैल्यू ऑफ str2। जी हाँ, हम 2 में वैल्यू डालेंगे और इसकी वैल्यू को कॉपी करके लेके जाएंगे str1 के अंदर। str2 की वैल्यू str1 में लेके जाना है। आप जैसे आप चाहें वो आप कर सकते हैं। फिलहाल इस एग्जाम्पल में आपको इस तरह से यूज़ करके दिखाऊंगा। तो गेट्स str2, जी हाँ str2 में एक वैल्यू डालेंगे और ये हमने फंक्शन इस्तेमाल किया strcpy और ये str1, str2। जी हाँ, str2 की वैल्यू जाएगी str1 के अंदर। ये इनिशियलाइजेशन होता है कुछ इसी तरह से, और ये प्रिंट किया हमने after using strcpy function then value of str1। Ji str1 में जो भी वैल्यू आएगी वो हम लोग यहाँ प्रिंट करके दिखाएंगे, और साथ ही हम लोग ये प्रिंट कर दिया हमने str1 को, और साथ ही हम प्रिंट करके दिखाएंगे आपको str2 में, क्योंकि str2 की वैल्यू एज it is वही रहेगी जो हम लोग एक बार इनिशियलाइज कर देंगे। जी हाँ, पुट्स str2। जी हाँ, ये हमने दोनों के दोनों जो वेरिएबल है उनकी वैल्यू प्रिंट की हमने, गेट से लगाएं और ये हमने क्लोज किया। रन कर लेते हैं, ध्यान दीजिएगा आप लोग, आप जरा देखिएगा एंटर वैल्यू ऑफ str2। जी हाँ, str2 में वैल्यू डालने हमने सपोज वैल्यू डाली हेलो, और जैसे हम एंटर की प्रेस करेंगे तो आप देखेंगे मैसेज आ गया after using ji strcpy function value of str1। Ji str1 में पहुंच गई हेलो, और साथ ही str2 की वैल्यू एज it is वही है जो हमने डाली थी, it means hello. तो ये तरीका होता है strcpy function यानी कॉपी करने का जो तरीका होता है वो कुछ इस तरह से है। तो आप लोग यूज़ करिएगा। मैं तब तक आपके लिए नेक्स्ट फंक्शन लेके आता हूँ और ज़रा जल्दी से देखिएगा नेक्स्ट फंक्शन कौन सा है हमारा। जी हाँ, आपको याद भी होगा रिवर्स करने वाला। जी आइए, चलिए सेकंड फंक्शन देखें। रिवर्स करने की जो टेक्निक होती है यहाँ पे जो प्रीडिफाइंड फंक्शन के थ्रू है वो आप जरा वॉच करिएगा। Header files same to same ऐसी, और यहाँ से थोड़ा ध्यान दीजिएगा, ये हमारी एक एरे बनाई हमने, स्क्रीन को क्लियर किया, प्रिंट कर देते हैं मैसेज एंटर एनी स्ट्रिंग। जी हाँ, एक स्ट्रिंग हम लोग स्कैन करेंगे और गेट्स फंक्शन के थ्रू कर लेते हैं हम लोग, और ये फंक्शन हमने इस्तेमाल किया strrev reverse के लिए। ये हमने एरे का नाम दिया it means string, जिस एरे के अंदर इनिशियलाइज किया वो उसका हमने नाम सप्लाई किया। अब हम लोग इसको प्रिंट भी करके दिखाते हैं क्या इफेक्ट आएगा, किस तरह से रिवर्स होगी, ये आपको देखना है। क्या वैल्यू रिवर्स होगी और किस तरह से होगी। जी हाँ, ये हमने पुट्स कर दिया है उसी वैल्यू को जो रिवर्स हुई है, गेट ch और क्लोज। प्रैक्टिकली हमने किया। अब जरा इसका हम आउटपुट भी देख लेते हैं। ये हमने रन किया, और जाना पहचाना एक स्ट्रिंग डाल लेते हैं हेलो, और एंटर की प्रेस करते हैं। जरा देखिएगा आप लोग, एंटर की प्रेस करते ही हमारे सामने मैसेज तो आ ही गया। तो जरा हेलो को देखो क्या हो गया है। हेलो की जो वैल्यू है वो रिवर्स हो गई है, लास्ट की डिजिट सबसे पहले आ गई है। जी हाँ, HELLO को हो गया है OLLEH। जी हाँ, इस तरह से रिवर्स हो जाएगी आपकी स्ट्रिंग। तो अगर आपकी कुछ ऐसी रिक्वायरमेंट है अपने प्रोग्राम में तो आप इस्तेमाल कर सकते हैं। तो ये दोनों के दोनों एग्जाम्पल को आप टेस्ट करें और ज़रा देखिएगा किस तरह से प्ले होते हैं। आपकी कोई प्रॉब्लम रहे तो आप लोग प्रॉब्लम ज़रूर शेयर करिएगा। तब तक के आप लिए अपना ध्यान रखिएगा और क्लास का पूरा आनंद लीजिएगा। जी, नॉलेज इंप्रूव करें और साथ ही शेयर करिएगा जो भी आपकी प्रॉब्लम्स है। Thank you and धन्यवाद।